इंदौर के खातीपुरा में राम मंदिर पर कब्जे को लेकर साधु संतों ने आक्रोश दिखाया और कलेक्टर के पास जाकर न्याय की गुहार लगाई। देखिए ये खास रिपोर्ट।
खातीपुरा के राम मंदिर ट्रस्ट की जमीन पर कब्जे को लेकर आक्रोश गहराता जा रहा है। ट्रस्ट की जमीन को अपना बताकर उस पर मकान निर्माण किए जाने से क्षेत्र के रहवासियों और संत समाज में नाराजगी है। पुलिस और नगर निगम में शिकायत के बाद भी निराकरण नहीं हो पाया है। अब रहवासियों और संत समाज ने कलेक्टर के समक्ष गुहार लगाई है। साधु संतों का आरोप है कि खातीपुरा में करीब साढ़े तीन सौ साल पुराना राम मंदिर है, जिस पर भूमाफिया ने कब्जा कर लिया है। मंदिर को बनाने नहीं दिया जा रहा है। कब्जा करने वाले लोग गुंडे हैं। कलेक्टर से गुहार है कि मंदिर को कब्जा मुक्त करवाया जाए।
भैया, आज हम महामंडलेश्वर राम गोपाल दास दिगंबर अखाड़े से श्री राम मंदिर तीस खातीपुरा जो स्थित मंदिर है, राम मंदिर करीब साढ़े तीन सौ, चार सौ साल पुराना है, उस पर भूमाफियाओं ने कब्जा कर लिया है। उसकी ज़मीन पर मुसलमानों ने, एक परिवार ने मिल करके, मुस्लिम परिवार ने पूरे मंदिर के उस पर ज़मीन पर कब्जा किया हुआ है और वो मंदिर भी नहीं बनने दे रहे हैं, मंदिर में भी अड़ंगा लगा रहे हैं। इस संदर्भ में हम सब लोग आए थे और भूमाफिया हैं, वो गुंडे हैं, उनके दो दो भाइयों की हत्या भी हो चुकी है। वो इसी प्रकार का ज़मीन का कब्जा करते हैं, मंदिर हटाते हैं, कब्जा करते हैं। उस संबंध में हम लोग आए हैं। हमने दो महीना पहले रहवासियों ने और संत समाज ने शिकायत की थी नगर निगम को कि अति अतिक्रमण हो रहा है और मंदिर की ज़मीन पर निर्माण चल रहा है। इसके बाद में भी प्रशासन ने कोई एक्शन नहीं लिया है। आज पूर्व समय अनुसार कलेक्टर महोदय को हमने वो लेटर दिया है पूरा लिखित में कि 1910 से राम मंदिर का रिकॉर्ड है तो राम मंदिर की ज़मीन आपको छोड़ देना चाहिए।
वहीं साधु संतों ने नगर निगम और जिला प्रशासन को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर मंदिर कब्जा मुक्त नहीं करवाया तो साधु संत उग्र आंदोलन करेंगे।
और नगर निगम से भी मैं टीवी के माध्यम से नगर निगम के अधिकारियों को भी चेताना चाहता हूं कि अगर वास्तविक भूमाफियाओं के राज में आप कार्रवाई कर रहे हो भूमाफियाओं के ऊपर, तो इसकी भी स्वतः संज्ञान लेकर के, तुरंत संज्ञान लेकर के, क्योंकि हमने शिकायत की हुई है, नगर निगम ने नोटिस दिया हुआ है तीन सौ सात का, तो तुरंत उसको जमींदोज किया जाए। अन्यथा अगर ऐसा नहीं होता है तो हम पूरे दिगंबर अखाड़े को लेकर के और पूरा उग्र आंदोलन करेंगे। इसलिए हम सब पहले प्रशासन को चेता रहे हैं कि ये सौ करोड़ हिंदुओं की ज़मीन है, ये आस्था का विषय है।
कुल मिलाकर अब देखना होगा कि साधु संतों के गुस्से के आगे जिला प्रशासन किस तरह से एक्शन लेता है। Bureau report, MP news, Indore.